हम हमेशा से ये चाहते हैं कि हमें लोग पहचानें, हमारी तारीफ़ करें, हमारी मदद करें, हमसे सभी प्यार करें, हमारे साथ सभी अच्छा बिहेव करें। तो ये होगा कैसे? आइए जानते हैं इस कहानी के ज़रिए। एक राजा था जिसकी कोई संतान नहीं थी और उस राजा की उम्र भी हो रही थी। तो राजा ये सोचकर परेशान हो रहा था कि आगे मेरी जगह राजा कौन बनेगा, मेरा ये राजपाट कौन संभालेगा आगे। तो उन्होंने, राजा ने ये बात सबको बताई। इस बात पर राजा को सभी ने सलाह दिया कि आप मंत्रियों में से किसी को राजा बना लें, अपने करीबी में से किसी को राजा बना लें, या फिर प्रजा में से किसी को भी राजा चुन सकते हैं, या फिर आप कोई शर्त रख दीजिए, ऐसा कोई चैलेंज रख दीजिए ऐसा जिसे पार करेगा वही राजा बनेगा। तो राजा सोचने लगे और फिर सोचे कि शर्त वाली बात तो ठीक है, कुछ ऐसा ही करके देखते हैं, परीक्षा लेके देखते हैं, जो उसमें पास होगा उसे राजा बना देंगे। प्रजा में सबको ये बात बता दी गई कि राजा बनने के लिए कोई भी उम्र या फिर वो अमीर गरीब कोई भी हो, कोई भी राजा बन सकता है, बस कुछ प्रश्नों के उत्तर देने होंगे और जो उसमें पास होगा वो राजा बनेगा। राजा उससे बातचीत करेंगे, उन्हें जो ठीक लगेगा उसे वो राजा बनाएंगे। ये बात एक किसान के बेटे को पता चली जो कि खेती कर रहा था। तो वो घर आकर अपने पिता से बोलता है कि मुझे भी वहाँ इंटरव्यू देने जाना है। तो उसके पिता ने कहा कि वहाँ कुछ होने वाला तो है नहीं, तो देख लो, तुम जाना चाहो तो जा सकते हो। तो वो मान गया और फिर वो जाने के लिए रेडी होने लगा और तभी उसने नोटिस किया कि उसके पास तो कोई ढंग का कपड़ा ही नहीं है, फटे पुराने गंदे कपड़े हैं। तो उसने जैसे तैसे जुगाड़ करा, उधार वधार लिया किसी से और वो एक जैकेट बनवा के लेके आया और वो जैकेट पहनकर रेडी हुआ। अगले दिन निकल गया इंटरव्यू देने। रास्ते में बहुत कुछ वो सोचते हुए जा रहा था। जैसे हम कोई इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारी बातें चल रही होती है कि क्या बात, कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या जवाब देने होंगे। तो बस यही सब वो सोचते सोचते जा रहा था। लगभग नगर आ ही गया, वो पहुंच चुका था। तो रास्ते में उसे एक भिखारी दिखा। उस भिखारी ने इस लड़के को देखा और उससे कहा कि बाबू, क्या आप मेरी मदद कर दोगे? सर्दी का मौसम था, वो बिल रोड पे बैठा हुआ भिखारी सर्दी के मारे कांप रहा था, बिल्कुल बहुत सर्दी लग रही थी उसे, ठंड लग रही थी उसे। और उस भिखारी ने उससे कहा कि मुझे कुछ ओढ़ने के लिए देते जाओ, बहुत ठंड लग रही है मुझे। तो ये लड़का सोच में पड़ गया कि मेरे पास तो कुछ भी ऐसा नहीं है, मैं क्या दूँ इसे, मैं इसे खाने की चीज़ें भी नहीं दे सकता, पैसे मेरे पास है नहीं, तो क्या दूँ उसे ओढ़ने के लिए। तभी उसके जैकेट दिखा उसे और फिर उसने बहुत सोचा और फिर वो जैकेट निकाल कर उसे दे दिया। बोला कि एक यही है जो ओढ़ने के लिए दे सकता हूँ मैं। तो उसने वो जैकेट निकाल कर उस भिखारी को दे दिया और वो चला गया उसी मैले फटे पुराने कपड़े पहने हुए ही कि चलो जो होगा देखा जाएगा। ये लड़का महल में पहुँचा, सैनिक मिला उसे। सैनिक ने कहा कि उस जगह पे जाओ, रुको, वहाँ पे आराम करो, उसके बाद तुम्हारा नंबर आएगा, तब जाना अंदर। तो ये रुका वहाँ पर और फिर जब इसका नंबर आया तो इसने बाल वाल बनाए और फिर ये निकला। और फिर ये सोचते हुए जा रहा था कि राजा मुझे इस हाल में देखेंगे तो क्या सोचेंगे वो, अब तो मेरे पास वो जैकेट भी नहीं है, यही गंदे कपड़े पहने हुए हूँ, क्या सोचेंगे वो। तो फिर वो वापस जाने के बदले वो ये सोचा था कि कोई बात नहीं, पिताजी पूछेंगे तो मैं ये बोलूँगा कि हाँ मैं राजा से मिल के आया। ये महल के अंदर उस जगह पे पहुँचा जहाँ पर इंटरव्यू चल रहा था, बट वहाँ पर राजा नहीं थे। तो ये थोड़ा वेट किया, उसके बाद वहाँ पर राजा आए और ये देखकर ये बिल्कुल ना शॉक्ड हो गया। ये इसे लगा कि ये क्या देख लिया इसने, ये क्या है, कुछ समझ नहीं आया इसे, क्योंकि वो राजा वो वही भिखारी था वहाँ पर जिसने इससे हेल्प मांगी थी और इस लड़के ने उसे अपना कोट उतार कर दे दिया था, ये वही था। फिर इस लड़के ने पूछा कि आप वही है जो मुझे रास्ते में मिले थे? तो राजा ने कहा कि हाँ मैं वही हूँ जो रास्ते में मिला था। तो इसके अंदर थोड़ी सी हिम्मत आई और इसने पूछा कि ये क्या है, मीन्स कि एक वही जैकेट थी मेरे पास और वो भी मैंने आपको दे दी थी, ये कैसे परीक्षा लेने का तरीका है, ये क्या है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। फिर राजा ने कहा कि शांत हो जाओ, घबराओ मत, अगर मैं राजा बनकर ही तुम्हारे सामने आ जाता और मैं जो बोलता वो फिर तुम कर देते, मुझे इम्प्रेस करने के लिए हर वो चीज़ करते, हर वो काम करते।
फिर राजा ने बताया कि मैंने ऐसा इसलिए कि मैं तुम्हारे असली कैरेक्टर को जानना चाहता था, तुम्हारे चरित्र को जानना चाहता था कि तुम अंदर से कैसे हो।
राजा ने बोला, सर्दी का मौसम था, मैं वहाँ भिखारी बनकर बैठा हुआ था, ठंड ठंड के मारे कांप रहा था और उस वक्त तुमने मुझे ये जैकेट दी थी। मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे पास और घर पे ज़्यादा कपड़े भी होंगे, ये जैकेट भी तुमने बड़ी मुश्किलों से लिया होगा और ये भी तुमने मुझे दे दिया था। राजा ने ये बोला कि अब मेरे बाद राजा तुम ही हो इस राज्य के, मैंने तुम्हें ही राजा चुना। फिर ये लड़का सुनकर कि अगला राजा ये होगा, शॉक्ड हो गया और बोलता है कि ऐसे कैसे आपने अनाउंस कर दिया कि मैं ही राजा बनूंगा, आपने तो मेरे से कोई प्रश्न भी नहीं पूछे, मेरा इंटरव्यू भी नहीं लिया और आपने ऐसे ही बोल दिया। राजा ने कहा कि मुझे कुछ पूछने की ज़रूरत ही नहीं है। जो इंसान दिल से अच्छा होता है, जिस जो इंसान जिसके पास कुछ भी ना होते हुए भी वो दूसरों की हेल्प करने के बारे में सोचता है, वो अपनी चीज़ें दूसरों को बिना
ये जाने कि रिटर्न में उसे कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये जाने अपनी चीज़ें दूसरों को दे देता है ताकि उसकी मदद हो सके, उसकी हेल्प हो सके। तो बस वही एक अच्छा इंसान हो सकता है। अच्छा इंसान एक वही होता है जो बिना स्वार्थ के किसी की मदद करे। राजा ने कहा कि मुझे एक ऐसे राजा की तलाश थी जो कि खुद से पहले दूसरों के बारे में सोचे, दूसरों का भला सोचे, और मुझे वो मिल चुका है। ये स्टोरी एक बहुत ही खूबसूरत सा मैसेज देती है कि ज़िंदगी में अगर कुछ बनना है तो सबसे पहले एक अच्छा इंसान बनो। अगर आपको भी कभी ऐसा मौका मिले कि किसी की मदद कर सको तो पीछे बिल्कुल भी मत हटना और उसकी मदद करना ज़रूर। तो आज के लिए बस इतना ही। ये स्टोरी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। And thanks for watching.